हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का online study academy में। दोस्तों, रोजगार और निर्माण का नया अंक प्रकाशित हो चुका है और पिछले हफ्ते वीडियो नहीं आई थी, तो आज के इस अंक में हम दोनों हफ्तों का जो अंक है उसका विश्लेषण करेंगे, यानी कि बारह से लेके पच्चीस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक का। देखेंगे इन दिनों क्या कुछ इंपॉर्टेंट रहा है करंट अफेयर में, क्या क्या चर्चा में रहा है। इसके अलावा आप सभी को पता है Mp Patwari का भी नोटिफिकेशन आ चुका है, तो उससे रिलेटेड भी कुछ इंपॉर्टेंट एम सी क्यू भी हैं, तो उन्हें भी कवर करेंगे। तो सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, आइए जल्दी से शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कुछ करंट अफेयर से। तो यहाँ पे देखिए, संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यू ए ई ने चंद्रमा पे रोवर भेजा है और ऐसा करने वाला यह पहला अरब देश बन गया है, इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यू ए ई पहला अरब देश बना है चंद्रमा पर रोवर भेजने वाला। तो हाल ही में जापान की एक कंपनी है जो अमेरिका की अंतरिक्ष कंपनी स्पेस एक्स, इनके रॉकेट के जरिए जापान की एक कंपनी ने यू ए ई का एक ये रोवर को चंद्रमा में भेजा है। तो यू ए ई यहाँ से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब स्पेस एजेंसी का भी नाम याद रखिएगा। यू ए ई की जो स्पेस एजेंसी है इसका नाम है यू ए ई स्पेस एजेंसी। जिस तरह से अमेरिका में नासा है, रसिया में रॉसकॉस्मोस है, इंडिया में इसरो है, उसी तरह से यू ए ई में है यू ए ई स्पेस एजेंसी। ये आपको नाम याद रखने हैं। फिर यहाँ पे है नमामि गंगे प्रोजेक्ट। तो गंगा नदी की सफाई के लिए केंद्र सरकार के द्वारा इस प्रोजेक्ट को शुरू किया गया था, नमामि गंगे प्रोजेक्ट को। और हाल ही में यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम यानी कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने नमामि गंगे प्रोजेक्ट को दुनिया के दस प्रमुख प्रयासों में शामिल कर लिया है। ठीक है, दस जो सबसे इम्पोर्टेंट प्रयास किए गए हैं पर्यावरण के लिए, पर्यावरण के भलाई के लिए, उसकी सफाई के लिए, उन्हीं दस मेन प्रयासों में शामिल कर लिया गया है नमामि गंगे प्रोजेक्ट। ये आपको याद रखना है। इसे शामिल किया गया है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा। इसके बाद यहाँ पे हाल ही में भारत ने परमाणु मिसाइल अग्नि फाइव का सफल परीक्षण किया है। तो अग्नि सीरीज में लेटेस्ट मिसाइल डेवलप की गई है अग्नि फाइव जिसका नाम है, और हाल ही में इसका सफल परीक्षण किया गया है। यह एक बैलिस्टिक मिसाइल है और ये परमाणु क्षमता से संपन्न है और इसकी जो रेंज है ये पाँच हज़ार से भी ज़्यादा है। अब इसे डेवलप किया गया है डी आर डी ओ और भारत डायनेमिक्स लिमिटेड के द्वारा। डी आर डी ओ आप सभी को पता ही है कि भारत का जो डिफेंस का क्षेत्र है इसमें रिसर्च और डेवलपमेंट का काम करता है, defence research and development organisation जिसे कहा जाता है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। तो इसके बारे में कुछ स्टैटिक देखिएगा। इसका जो मुख्यालय है यह है दिल्ली में डी आर डी ओ का। इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ अंठावन में और प्रेजेंट में यहाँ के अध्यक्ष हैं डॉक्टर समीर वी कामत। कौन है? डॉक्टर समीर वी कामत। ये नाम आपको याद रखने हैं।
इसके बाद आगे देखते हैं, यहाँ पे है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। तो अगले साल अप्रैल में ये सर्वाइकल कैंसर यानी कि गर्भाशय ग्रीवा का जो कैंसर होता है, इससे बचाव करने वाली स्वदेशी वैक्सीन ये लॉन्च करने वाले हैं, जो कि अभी मार्केट में जितनी भी वैक्सीन अवेलेबल है इनसे काफ़ी सस्ती होगी और भारत की स्वदेशी वैक्सीन होगी ये। इसका नाम आपको याद रखना है, इसका नाम दिया गया है सर्वावैक। ठीक है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा इसे डेवलप किया जाएगा, सर्वावैक इसका नाम दिया गया है। आगे यहाँ पे रेलवे मैनेजमेंट सर्विसेज के लिए परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। तो यू पी एस सी यानी कि संघ लोक सेवा आयोग ने अनाउंस किया है कि अगले साल ये Indian railway management service exam को आयोजित करेंगे। ये जो परीक्षा है ये दो फेज में होगी, प्री और मेंस, दो हज़ार तेईस में होने वाली है। तो अगर आप इसमें अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो मेक श्योर इस पर आप नज़र रखिएगा। जब भी इसका नोटिफिकेशन आए तो मैं चैनल पे तो बता ही दूंगा, अगर आपको और कहीं से मिलता है तो इसके बारे में ज़रूर देखिएगा, इसका जो इन्फॉर्मेशन है वो चैनल या वेबसाइट पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे केंद्रीय नागरिक विमानन मंत्रालय की न्यूज़ है। इन्होंने भारतीय कंपनियां और जो स्टार्टअप हैं इनके लिए एक प्रोत्साहन योजना यानी कि पी एल आई के लिए जो शुरुआत है उसके लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। और इसके साथ ही साथ सरकार ने इसी पी एल आई के लिए एक सौ बीस करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान भी किया है। तो ऐसी कंपनियां जिनका वार्षिक कारोबार जो है वो दो करोड़ रुपए है, वो इस पी एल आई योजना का लाभ ले सकती हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे टाइम्स पत्रिका ने चुन लिया है पर्सन ऑफ the year, कौन से वर्ष के लिए है? दो हज़ार बाईस के लिए। और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से ध्यान से सुनिएगा। दो हज़ार बाईस का पर्सन ऑफ the year चुने गए हैं राष्ट्रपति जेलेंस्की। अब ये राष्ट्रपति कहाँ के हैं? ये राष्ट्रपति हैं यूक्रेन के, यूक्रेन के राष्ट्रपति, इनका पूरा नाम है वोलोदिमीर जेलेंस्की। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है। तो यूक्रेन के राष्ट्रपति जो है जेलेंस्की, वोलोदिमीर जेलेंस्की, इनको टाइम्स पत्रिका के द्वारा पर्सन ऑफ the year चुना गया है। और यूक्रेन काफ़ी ज़्यादा चर्चा रहा है पिछले एक सालों में, तो इससे स्टैटिक आने के भी चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। तो यूक्रेन के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। यहाँ की जो राजधानी है ये है क्वीव, ठीक है, राजधानी है क्वीव। राष्ट्रपति हैं वोलोदिमीर जेलेंस्की, जिन्हें पर्सन ऑफ the year चुना गया है। और यहाँ की जो करेंसी है ये है ह्रिवनिया। क्या है? ह्रिवनिया। ये चीज़ें आपको याद रखना है। इसके बाद संयुक्त राष्ट्र ने यहाँ पे Diwali power of one award दिए हैं। तो शांतिपूर्ण और सुरक्षित विश्व को लक्ष्य में लेकर जो काम किए हैं जिन राजनयिकों ने, उन्हें इस पुरस्कार से सम्मान दिया गया है, Diwali power of one award. तो कौन कौन है देखिए, यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र में जॉर्जिया के पूर्व स्थायी प्रतिनिधि थे और प्रेजेंट में कनाडा के राजदूत हैं काहा इमनाजे, काहा इमनाजे इनको। इनके साथ ही संयुक्त राष्ट्र में ग्रेनेडा की पूर्व स्थायी प्रतिनिधि केशा मैगुइरे, केशा मैगुइरे। और इनके साथ ही बुल्गारिया के अमेरिका में वर्तमान राजदूत हैं जॉर्जी बेलिकोव पनायोतोव, जॉर्जी वेलिकोव पनायोतोव। तो इन राजनयिकों को ये Diwali power of one award दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे एक दृष्टिहीन घोड़ा है जिसका नाम है एंडो। ये एक दृष्टिहीन घोड़ा है और हाल ही में इसने तीन गिनीज विश्व रिकॉर्ड बनाए हैं। इसका नाम आपको याद रखना है, इसका नाम है एंडो। कौन कौन से रिकॉर्ड बनाए गए हैं? एक रिकॉर्ड है दृष्टिहीन घोड़े द्वारा सबसे ऊंची छलांग लगाने का, दूसरा है सबसे ज़्यादा फ्लाइंग छलांग लगाने का, और तीसरा रिकॉर्ड है सबसे तेज पांच खंभों के चक्कर लगाकर अपना रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है। मतलब कि पांच खंभों के सबसे तेज इसने चक्कर लगाए हैं। तो इस तरह से तीन विश्व रिकॉर्ड इसने बनाए हैं। इसके बाद कजाकिस्तान से न्यूज़ है, ठीक है। तो कजाकिस्तान के राष्ट्रपति बन गए हैं कासिम जोमार्ट, कासिम जोमार्ट तोकायेव इनका पूरा नाम है। कजाकिस्तान में हाल ही में इन्होंने राष्ट्रपति चुनाव जीता है और बन गए हैं कजाकिस्तान के राष्ट्रपति। और अब बात कजाकिस्तान की हुई है तो यहाँ की राजधानी क्या है? राजधानी है अस्ताना। राष्ट्रपति बन गए हैं कासिम जोमार्ट तोकायेव, कासिम जोमार्ट तोकायेव। और यहाँ की जो करेंसी है ये है टेंग, टेंग या टेंज जो भी आप पढ़ें, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। इसके बाद है इक्वेटोरियल गिनी। तो यहाँ के राष्ट्रपति माबा सोगो थे और इन्होंने फिर से चुनाव जीत लिया है और एक बार फिर से राष्ट्रपति बन गए हैं इक्वेटोरियल गिनी के माबा सोगो। इनका पूरा नाम क्या है? इनका पूरा नाम है तियोदोरो ओबियांगंगुमा माबासोगो। क्या है फिर से देखिए, तियोदोरो ओबियांगंगुमा माबासोगो। ये फिर से राष्ट्रपति बन गए हैं इक्वेटोरियल गिनी के। और इक्वेटोरियल गिनी की कैपिटल क्या है, यानी कि राजधानी? यहाँ की राजधानी है मालाबो, राजधानी है मालाबो। और करेंसी है यहाँ की Central African C F A franc. क्या है? Central African C F A franc, ये यहाँ की करेंसी है। इसके बाद है आदित्य मित्तल। तो सोलह वर्षीय हैं आदित्य मित्तल और ये भारत के सेवेंटी सेवन्थ यानी कि सतहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जब भी कोई ग्रैंड मास्टर बनते हैं ना तो उनका नाम आपको याद रखना है। सतहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं आदित्य मित्तल हाल ही में। इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए, हाल ही में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने इस साल का शब्द चुना है। तो इस साल का शब्द यानी कि वर्ड ऑफ the year दो हज़ार बाईस के लिए बना है गॉब्लिन मोड। तो ऑनलाइन सर्वे कराया गया था, ऑनलाइन वोटिंग कराई गई थी, जिसमें तिरानवे परसेंट लोगों ने गॉब्लिन मोड को वर्ड ऑफ the year चुना है, गॉब्लिन मोड। और ये जो शब्द चुना गया है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के द्वारा चुना गया है। और गॉब्लिन मोड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि एक प्रकार का व्यवहार है जिसमें व्यक्ति बिना किसी अफसोस के आत्म अनुग्रहशील, आलसी, मैला कुचला या लालची बन जाता है। तो इसी शब्द को चुना गया है word of the year goblin mode. इसके बाद एक भारतीय स्टार्टअप है, इसको अर्थ शॉट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये जो स्टार्टअप है इसका नाम है खेती। हिंदी में तो आप इसे खेती पढ़ेंगे, लेकिन इंग्लिश में इसका नाम K H E Y T I, spelling याद रखिएगा। तो ये खेती है। इस फर्म ने छोटे किसानों के लिए green house in a box design तैयार किया है और इसी डिज़ाइन के लिए इन्हें प्रिंस विलियम का अर्थ शॉट पुरस्कार दिया गया है। स्टार्टअप का नाम है खेती और ये पुरस्कार इम्पॉर्टेंट है क्योंकि पर्यावरण के क्षेत्र में इसे नोबेल पुरस्कार के बराबर माना जाता है। हाल ही में इसकी शुरुआत की गई थी अर्थ शॉट पुरस्कार की। तो स्टार्टअप का नाम याद रखिए, खेती। इसके बाद हैं director S S Rajamouli. S S Rajamouli, तो इनकी मूवी are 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 आप सभी ने देखी होगी, काफ़ी ज़्यादा ये चल रही है ऑल ओवर the world, सारे ही देशों में इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। तो हाल ही में New York film critics circle, New York films critics circle ने एस एस राजामौली जी को इनके इन्हें सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार दिया है। इनकी मूवी are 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 के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार दिया गया है एस एस राजामौली जी को New York film critics circle के द्वारा। इसके बाद नागपुर मेट्रो रेल से न्यूज़ है। तो नागपुर मेट्रो रेल और एन एच I ने नागपुर में वारधा रोड पर तीन दशमलव एक चार किलोमीटर के लंबे डबल डेकर वायाडक्ट का निर्माण किया है और ये जो है ये दुनिया का सबसे लंबा डबल डेकर वायाडक्ट बन गया है, जिसके कारण इसका नाम शामिल किया गया है Guinness book of world record में। तो ये उपलब्धि हासिल हुई है नागपुर मेट्रो रेल को, तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद हैं रचना सिंह, ये भारतवंशी हैं और कनाडा में पहली दक्षिण एशियाई मंत्री बनी हैं अभी हाल ही में। तो कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया राज्य में पहली दक्षिण एशियाई मंत्री के तौर पर शपथ लिया है इन्होंने और एक तरह से हिस्ट्री क्रिएट की है। पहली दक्षिण एशियाई मंत्री बन गई हैं ये, भारतवंशी हैं रचना सिंह, इनका नाम आपको याद रखना है। फिर यहाँ पे पेरू की राष्ट्रपति बनी है नई डीना बोलुआर्टे, डीना बोलुआर्टे। और ये भी एक तरह से इतिहास ही है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है डीना बोलुआर्टे। कुछ ही दिनों पहले जो पेरू के राष्ट्रपति थे पेड्रो कैस्टिलो, इनको महाभियोग के चलते हटा दिया गया था और अब नई राष्ट्रपति बन गई हैं पेरू की डीना बोलुआर्टे। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। और अब बात पेरू की हुई है तो पेरू की राजधानी क्या है? पेरू की राजधानी है लीमा।
राष्ट्रपति बन गई हैं डीना बोलुआर्टे। और यहाँ की करेंसी है पेरुवियन सोल। क्या है देख लीजिए, पेरुवियन सोल ये करेंसी है। इसके बाद है S V Ramana. S V Ramana ये नेपाल में सीनियर स्पीड ट्रैकिंग का इन्होंने नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। चेन्नई के पचपन वर्षीय हैं एस वी रमना, इन्होंने नया रिकॉर्ड बना दिया है नेपाल में सीनियर स्पीड ट्रैकिंग का। इसके बाद हैं जॉन मैकफाल। तो अंतरिक्ष में भेजने के लिए पहली बार इनका चयन किया गया है और ये दिव्यांग यात्री हैं। और ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी दिव्यांग यात्री का चयन किया गया है अंतरिक्ष में भेजने के लिए। तो इस कारण से इनका जो नाम है काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो कौन सी स्पेस एजेंसी है जो इन्हें स्पेस में भेज रही है ये भी याद रखिएगा। तो यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी है, जो कि जॉन मैकफॉल को अंतरिक्ष में भेजने वाली है और ये पहले दिव्यांग यात्री हैं जिनका चयन किया गया है। इसके बाद हैं सोनम वांगचुक। सोनम वांगचुक तो इनको डॉक्टर ग्रेगोरियस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। लद्दाख के इंजीनियर हैं, आप सभी को इनका नाम पता होगा। इन्हीं के ऊपर बनी थी movie Three Idiots. Three Idiots में जो कैरेक्टर थे इन्हीं से लिए गए थे। तो लद्दाख के इंजीनियर सोनम वांगचुक को डॉक्टर पालोस मार ग्रेगोरियस पुरस्कार प्रदान किया गया है। ये जो पुरस्कार है ये Sophia Society of Malankara Orthodox Church के द्वारा दिया गया है। इसकी शुरुआत इसी के द्वारा की गई थी और हाल ही में पुरस्कार दिया गया है सोनम वांगचुक को। इसके बाद है मल्लिका साराभाई। मल्लिका साराभाई तो केरल कला मंडलम विश्वविद्यालय की नई कुलपति बन गई हैं। इनका नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। केरल कला मंडलम विश्वविद्यालय की नई कुलपति कौन बनी है? मल्लिका साराभाई। इसके बाद है यहाँ पे भारत और अमेरिकी सेना के बीच में एक एक्सरसाइज हुई, मिलिट्री एक्सरसाइज। कहाँ पे हुई है? उत्तराखंड में हुई है, औली में। तो भारत और अमेरिका के बीच में हुई है। इसका नाम युद्ध अभ्यास ही था, ठीक है, इसका नाम था युद्ध अभ्यास। तो क्वेश्चन कैसे पूछता है एक्सरसाइज से? सबसे पहले पूछ लेगा कि भारत और अमेरिका के बीच में कौन सी अभी हाल ही में एक्सरसाइज हुई है, आंसर होगा युद्ध अभ्यास। कभी कभी पूछ लेता है कि जो ये जो युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज का नाम है ये किन दो देशों के बीच में होती है, तो आंसर होगा भारत अमेरिका। या क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछ सकता है कि रिसेंट में भारत और अमेरिका के बीच में युद्ध अभ्यास नाम की एक्सरसाइज हुई, कहाँ पे हुई थी, तो आपको आंसर देना है उत्तराखंड के औली में। तो आपको हर एक एंगल से आंसर पता होना चाहिए, इसीलिए डिटेल में पढ़े जाते हैं टॉपिक्स। इसके बाद है प्रीति सूदन। तो ये पूर्व स्वास्थ्य सचिव थी, हाल ही में इन्हें यू पी एस सी का सदस्य नियुक्त किया गया है। प्रीति सूदन जी को संघ लोक सेवा आयोग यानी यू पी एस सी का सदस्य नियुक्त किया गया है। प्रीति सूदन पूर्व स्वास्थ्य सचिव थी ये।
इसके बाद है निकोल किडमैन। तो हॉलीवुड की जानी मानी अभिनेत्री हैं ये। तो अमेरिकन फिल्म इंस्टीट्यूट ने घोषणा की है कि इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जाएगा इस वर्ष। ठीक है, तो फोर्टी नाइन्थ यानी कि उनचासवें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित होंगी निकोल किडमैन। इसके बाद हैं अनूप जलोटा, जाने माने भजन गायक हैं, आप सभी जानते होंगे इन्हें, अनूप जलोटा। तो संगीत अकादमी पुरस्कार के लिए इनका चयन किया गया है। संगीत अकादमी पुरस्कार दिया जाएगा अनूप जलोटा जी को, जो दो हज़ार बीस का आ, ये पुरस्कार होगा, संगीत अकादमी पुरस्कार, ये दिया जाएगा अनूप जलोटा जी को। इसके बाद हैं स्मृति शेष कुछ। तो सबसे पहले यहाँ पे ऑस्कर अवार्ड से सम्मानित डॉक्यूमेंट्री निर्माता हैं जूलिया। तो जूलिया रिचर्ड, इनका छिहत्तर साल की आयु में निधन हो गया है। ठीक है, तो दो हज़ार बीस में अमेरिकन फैक्ट्री के निर्माण के लिए इन्हें ऑस्कर पुरस्कार दिया गया था, ये आपको याद रखना है। हाल ही में छिहत्तर वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है। इसके बाद है अर्थशास्त्री और पूर्व केंद्रीय मंत्री वाई के अलग, हाल ही में तिरासी वर्ष की आयु में इनका भी निधन हो गया है। इसके बाद है मशहूर फ्रेंच लेखक डोमिनिक लेपियर, फ्रेंच लेखक हैं ये डोमिनिक लेपियर, हाल ही में इक्यानवे वर्ष की आयु में इनका भी निधन हो गया है। और आगे देखते हैं बॉलीवुड और मराठी सिनेमा के अभिनेता विक्रम गोखले, हाल ही में सतहत्तर वर्ष की आयु में इनका भी निधन हो गया है। विक्रम गोखले इनका नाम था। इसके बाद है ऑस्कर से सम्मानित अभिनेत्री आयरीन कारा, ये ऑस्कर, गोल्डन ग्लोब और दो बार ग्रैमी पुरस्कार भी जीत चुकी थी, गायिका अभिनेत्री थी आयरीन कारा। हाल ही में तिरसठ वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। इसके बाद चीन के पूर्व राष्ट्रपति हैं जेमिन, इनका पूरा नाम था जियांग जेमिन। हाल ही में छियानवे वर्ष की आयु में इनका भी निधन हो गया है। चीन के ये पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं। चलिए अब मूव करते हैं एम सी क्यू वाले सेक्शन पे। तो आप सभी को पता है Mp Patwari का एग्ज़ाम आने वाला है और उसके लिए काफ़ी लोगों ने तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। तो हम करेंगे क्या, हर एक अंक में थोड़े थोड़े एम सी क्यू भी हम लोग भी कवर करेंगे। तो फिलहाल इस अंक में मैंने तीस एम सी क्यू डाले हैं। कुछ अगर आप लोग को एडिशनल चीज़ें चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ट्राई किया जाएगा उसको भी नेक्स्ट एडिशन में फॉलो करने का। फिलहाल कुछ एम सी क्यू हैं, इन्हें देखते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, पहली महिला शासक जिन्होंने भोपाल पर शासन किया था, इनका नाम क्या था? इनका नाम था गौहर कुदसिया। फिर है भारतीय वन प्रबंधन संस्थान की स्थापना भोपाल में है, ये आपको याद रखना है। और इसकी स्थापना की कब गई थी ये बताना है। तो इसकी स्थापना की गई थी नाइनटीन एट्टी टू में, यानी कि उन्नीस सौ बयासी में। कहाँ पे है? भोपाल में है, ये याद रखिएगा। फिर है चावल का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो यह है पश्चिम बंगाल। फिर है भगोरिया उत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो पश्चिमी निमाड़ में आयोजन किया जाता है। किसका? भगोरिया उत्सव का।
फिर है गणित दिवस को किसके जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है? तो श्रीनिवास रामानुजन, नाम सुना होगा आपने काफ़ी बार, इनके जन्म दिवस के अवसर पे गणित दिवस मनाया जाता है। फिर मध्य प्रदेश का भूवैज्ञानिक दृष्टिकोण से सबसे पुराना भूभाग कौन सा है? तो सबसे पुराना भूभाग है मध्य प्रदेश का गोंडवाना भूमि। फिर है सर्वाधिक ग्राम पंचायत वाला जिला कौन सा है? तो यह है रीवा। नेक्स्ट है पंचायती राज को भारतीय संविधान की कौन सी सूची में शामिल किया गया था? तो राज्य सूची में शामिल किया गया था पंचायती राज को। इसके बाद है सामाजिक लेखा परीक्षण समिति का गठन किस स्तर पर होता है? तो इसका गठन होता है ग्राम पंचायत स्तर पर। नेक्स्ट है अरब सागर की रानी निम्न में से कौन है? तो कोची को कहा जाता है अरब सागर की रानी। नेक्स्ट है झांसी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो रानी लक्ष्मीबाई झांसी के नाम से प्रसिद्ध हैं। काफ़ी बार आप पढ़ चुके हैं क्वेश्चन। इसके बाद है भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? तो लॉर्ड रिपन को कहा जाता है भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक। फिर है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को प्रारंभ कब किया गया था? तो यह प्रारंभ हुई थी सन दो हज़ार में। इसके बाद मध्य प्रदेश का महत्वपूर्ण नदी द्वीप कौन सा है? तो ओमकारेश्वर है मध्य प्रदेश का महत्वपूर्ण नदी द्वीप। फिर है देश का प्रथम द्वीप जिला कौन सा है? तो यह है माजुली। फिर है समाजवादी शब्द को संविधान में कब जोड़ा गया था? तो इसको जोड़ा गया था बयालीसवें संशोधन में। फिर है केंद्रीय समुद्री फिशरीज रिसर्च इंस्टीट्यूट ये कहाँ है? तो यह है केरला में। फिर है भूमि कृषि का रिकॉर्ड क्या होता है? यह होता है खतौनी। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश में लोकसभा निर्वाचन हेतु कितनी सीटें हैं? तो यहाँ पे लोकसभा निर्वाचन हेतु उनतीस सीटें हैं। फिर है अल्कालाइट फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की गई है? तो यह स्थापित की गई है नीमच में। इसके बाद झीलों का शहर किसे कहा जाता है? तो भोपाल को कहा जाता है झीलों का शहर। इसके बाद है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का भारत में उपयोग कब किया गया था? तो इसका उपयोग किया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में, नाइनटीन नाइन्टी एट। फिर है मध्य प्रदेश में औद्योगिक विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ में। फिर रानी दुर्गावती संग्रहालय कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो इसे स्थापित किया गया है जबलपुर में। इसके बाद देश का सबसे बड़ा किला कौन सा है? तो चित्तौड़गढ़ का जो किला है ये देश का सबसे बड़ा किला है। नेक्स्ट है विश्व आवाज दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो अक्टूबर का जो पहला सोमवार होता है तब मनाया जाता है विश्व आवाज दिवस।
इसके बाद मध्य प्रदेश में काशी प्रसाद पांडे समिति का गठन कब हुआ था? तो इसका गठन हुआ था नाइनटीन फिफ्टी सेवन यानी कि उन्नीस सौ सत्तावन में। इसके बाद एक धातु घटक पाए जाने वाला विटामिन कौन सा है? तो यह विटामिन है B twelve, vitamin B twelve. और लास्ट क्वेश्चन है, शिवपुरी में स्थित करवाल निम्न में से है क्या ये? तो यह एक पर्यटन स्थल है। क्या नाम है? करवाल। कहाँ पे है? शिवपुरी में। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे खेल के कुछ एम सी क्यू हैं, उन्हें देखते हैं स्पोर्ट्स के। तो पहला क्वेश्चन है, वर्ष दो हज़ार चौदह में किस देश ने F I H hockey world cup का खिताब जीता था? तो दो हज़ार चौदह में जीता था ऑस्ट्रेलिया। फिर है, किस रेसर ने सत्र दो हज़ार बाईस के बाद फार्मूला वन रेसिंग को अलविदा कह दिया है यानी संन्यास ले लिया है? तो ये रेसर हैं सेबेस्टियन वेटल। फिर है, किस देश के नाम फीफा विश्व कप का पहला संस्करण जीतने का रिकॉर्ड है? तो पहला संस्करण जीता था उरुग्वे ने। नेक्स्ट है, वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर ब्रायन लारा ने टेस्ट क्रिकेट में कितने शतक बनाए हैं? तो ब्रायन लारा ने चौंतीस शतक बनाए हैं टेस्ट क्रिकेट में। फिर है, इस वर्ष किस खिलाड़ी ने स्टॉकहोम ओपन का खिताब अपने नाम किया है? तो इस वर्ष जीते हैं होलगर रूने। फिर है, इनमें से किस पूर्व क्रिकेटर को बी सी सी आई का अध्यक्ष चुना गया है? तो हाल ही में रोजर बिन्नी को बी सी सी आई का अध्यक्ष चुना गया है। फिर है, किस देश के नाम एक कैलेंडर वर्ष में सबसे ज़्यादा टी ट्वेंटी मैच जीतने का रिकॉर्ड है? तो सबसे ज़्यादा टी ट्वेंटी रिकॉर्ड है जीतने का भारत के नाम एक वर्ष में। फिर है पेत्रा क्वितोवा, ये किस देश की दिग्गज महिला टेनिस खिलाड़ी हैं? तो यह टेनिस खेलती हैं चेक रिपब्लिक के लिए। इसके बाद है, इस वर्ष किस कार रेसर ने फार्मूला वन चैंपियनशिप जीती है? तो इस वर्ष जीते हैं मैक्स वर्स्टैपन। नेक्स्ट है, अमेरिकी गोल्फर टाइगर वुड्स ने कितनी बार पी जी ए टूर जीते हैं? तो इन्होंने टोटल बयासी पी जी ए टूर जीते हैं। फिर टेनिस खिलाड़ी मार्गरेट कोर्ट ने कितने एकल ग्रैंड स्लैम जीते हैं? तो इन्होंने टोटल चौबीस एकल ग्रैंड स्लैम जीते हैं। इसके बाद है, इस वर्ष कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिया गया है? तो इस वर्ष टोटल पच्चीस खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिया गया है। इसके बाद नीरज चोपड़ा ने इस वर्ष वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने जीता है रजत पदक। नेक्स्ट है, वाटर पोलो खेल में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी खेलते हैं? ये क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है। तो वाटर पोलो में प्रत्येक टीम में सात खिलाड़ी खेलते हैं। फिर है मुरली श्रीशंकर, ये किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो यह प्रतिनिधित्व करते हैं लंबी कूद में। फिर है वनडे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाली महिला गेंदबाज कौन है? तो सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाली महिला गेंदबाज हैं झूलन गोस्वामी। हाल ही में इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास भी लिया था। फिर है वर्ष दो हज़ार बाईस में किस महिला खिलाड़ी ने डब्ल्यू टी ए फाइनल्स का खिताब जीता है? तो दो हज़ार बाईस में जीती हैं कैरोलिन गार्सिया।
फिर है टोक्यो ओलंपिक में गोल्फ स्पर्धा में महिला वर्ग में चैंपियन कौन बनी थी? तो चैंपियन बनी थी नेली कोर्डा। वर्ष दो हज़ार अठारह में किस देश में विंटर ओलंपिक खेलों का आयोजन किया गया था? तो दो हज़ार अठारह में आयोजन किया गया था दक्षिण कोरिया में। फिर इस वर्ष किस देश ने आई सी सी टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब जीता है? तो इस वर्ष ये खिताब जीता है इंग्लैंड ने। कौन सा टूर्नामेंट था? टी ट्वेंटी विश्व कप। हराया किसे था? पाकिस्तान को। फिर वर्ष दो हज़ार बाईस में दुबई टेनिस चैंपियनशिप में पुरुष एकल वर्ग के चैंपियन कौन बने हैं? तो चैंपियन बने हैं आंद्रे रुबलेव। फिर टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक लेने वाले पहले भारतीय गेंदबाज कौन है? पहले भारतीय गेंदबाज है हरभजन सिंह। फिर सितंबर दो हज़ार बाईस में किस भारतीय महिला क्रिकेट ने I C C player of the month हासिल किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हरमनप्रीत कौर, जो प्रेजेंट में कैप्टन बन गई हैं इंडिया टीम की, हरमनप्रीत कौर। इसके बाद इस वर्ष टेनिस में आस्ताना ओपन का खिताब किसने जीता है? तो इस वर्ष खिताब जीता है नोवाक जोकोविच ने। नेक्स्ट है इनमें से कौन सा देश जो है वर्ष दो हज़ार छब्बीस में फीफा वर्ल्ड कप के मेजबानों में शामिल नहीं है? यानी दो हज़ार छब्बीस का जो फीफा विश्व कप होगा तो ये जो चार ऑप्शन हैं तो इनमें से कौन सा देश शामिल नहीं है मेजबानों में, आपको ये बताना है। तो शामिल नहीं है क्यूबा, अमेरिका, कनाडा, मैक्सिको ये मेजबानों में शामिल है, क्यूबा शामिल नहीं है। और विश्व कप होगा कब? दो हज़ार छब्बीस में। इसके बाद कुछ और क्वेश्चन हैं, इन्हें भी देख लेते हैं। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है कि पी वी सिंधु ने पहली बार B W F world tour final title कब जीता था? तो इन्होंने पहली बार जीता था दो हज़ार अठारह में। फिर वर्ष दो हज़ार इक्कीस में B B C sports personality of the year award किसे दिया गया है? तो अवार्ड दिया गया है एमा राडुकानु को। फिर एशियन क्रिकेट काउंसिल के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? एशियन क्रिकेट काउंसिल की बात हो रही है ए सी सी की, तो वर्तमान में अध्यक्ष हैं जय शाह। फिर इनमें से कौन सा देश इस वर्ष फीफा वर्ल्ड कप में क्वालिफाई नहीं कर पाया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इटली। नेक्स्ट है वर्ष दो हज़ार सात में I C C T twenty world cup किस देश में खेला गया था? इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि पहला संस्करण था और भारत ने जीता था और ये खेला गया था दक्षिण अफ्रीका में। फिर इनमें से कौन सा खेल राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार छब्बीस में शामिल नहीं होगा? तो शामिल नहीं होगा कुश्ती। फिर पंकज आडवाणी इनमें से किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो यह प्रतिनिधित्व करते हैं बिलियर्ड्स में। फिर चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी, ये जो जोड़ी है कौन सा टूर्नामेंट इन्होंने हाल ही में जीता है? पता था मैंने आपको स्पोर्ट्स सेक्शन में कुछ दिनों पहले, इन्होंने जीता था फ्रेंच ओपन।
इसके बाद है वर्ष दो हज़ार अठारह में किस देश ने हॉकी, पुरुषों की बात हो रही है तो हॉकी का चैंपियंस ट्रॉफी का खिताब जीता है पुरुषों में वर्ष दो हज़ार अठारह का, तो इसका राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया। फिर है पी आर श्रीजेश, ये जो भारतीय हॉकी टीम के खिलाड़ी हैं, आपको बताना है कि ये किस पोजीशन में खेलते हैं भारतीय हॉकी टीम के लिए, तो ये गोलकीपर हैं। फिर है किस खिलाड़ी को हाल ही में I C C hall of the fame में शामिल किया गया है? तो हाल ही में शिव नारायण चंद्रपॉल को I C C hall of fame में शामिल किया गया है। शिव नारायण चंद्रपॉल वेस्ट इंडीज़ के लिए खेलते थे ये। फिर इस वर्ष T twenty cricket world cup का फाइनल किस शहर में खेला गया था? तो इस वर्ष फाइनल खेला गया था मेलबर्न में। इसके बीच में? इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच में जीता था इंग्लैंड ने। फिर एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन का मुख्यालय किस शहर में है? तो इसका मुख्यालय है कुआलालंपुर में। फिर है कैरोलिन गार्सिया, ये किस देश की दिग्गज महिला टेनिस खिलाड़ी हैं? तो ये टेनिस खेलती हैं फ्रांस के लिए। फिर है इस वर्ष डेनमार्क ओपन में पुरुष एकल वर्ग के चैंपियन कौन बने हैं? तो इस वर्ष चैंपियन बने हैं she Yuki. फिर है चार्ल्स लेक्लर्क, ये किस देश के फॉर्मूला वन रेसर हैं? तो यह फॉर्मूला वन रेसिंग करते हैं मोनाको के लिए। फिर है किस गेंदबाज ने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं? तो सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में टिम साउदी ने। किसके लिए खेलते हैं? न्यूजीलैंड के लिए। फिर डे नाइट टेस्ट मैच में तेरह शतक बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन हैं? तो पहले बल्लेबाज हैं अजहर अली। तो डे नाइट टेस्ट क्रिकेट में तेरह शतक बनाने वाले ये पहले बल्लेबाज हैं। फिर इस वर्ष विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पोल वॉल्ट में स्वर्ण पदक विजेता कौन थे? तो ये थे आर्मांड डुप्लेंटिस। फिर शुभमन गिल ने वनडे क्रिकेट में किस देश के खिलाफ शतक बनाया है? तो इन्होंने हाल ही में शतक बनाया है जिम्बाब्वे के खिलाफ। फिर इनमें से कौन सी महिला खिलाड़ी टेनिस से संबंधित नहीं है? तो यहाँ पे मेग लेनिंग, ये टेनिस से संबंधित नहीं है। फिर वनडे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में एक कैलेंडर वर्ष में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन है? तो ये खिलाड़ी हैं सचिन तेंदुलकर। फिर है लुसैल आइकॉनिक फुटबॉल स्टेडियम किस देश में है ये? तो यह है आपके कतर में। फिर है मार्टिना हिंगिस, ये किस देश की दिग्गज टेनिस खिलाड़ी हैं? तो ये टेनिस खेलते हैं स्विट्जरलैंड के लिए। आखिरी क्वेश्चन है, इस वर्ष अंडर तेईस कुश्ती चैंपियनशिप में किस भारतीय पहलवान ने स्वर्ण पदक जीता है? तो इस वर्ष स्वर्ण पदक जीता है अमन सहरावत ने।
इसके बाद मूव करते हैं इम्पॉर्टेंट डेज की तरफ। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए चार दिसंबर है। चार दिसंबर क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि मनाया जाता है भारतीय नौसेना दिवस यानी कि इंडियन नेवी डे हर साल चार दिसंबर को। इस साल की थीम रखी गई है स्वर्णिम विजय वर्ष, स्वर्णिम विजय वर्ष। अब देखिए ये दिन मनाया क्यों जाता है? तो भारत में जो भारतीय नौसेना बल है इनको सम्मानित करने के लिए, इनके योगदान की सराहना करने के लिए और उनके बलिदान दिए गए हैं उनके द्वारा, उनको याद करने के लिए उनके सम्मान में हर साल चार दिसंबर को मनाया जाता है। दूसरी चीज़ ये कि चार दिसंबर को ही क्यों मनाया जाता है? तो एक ऑपरेशन हुआ था जिसका नाम था ऑपरेशन ट्राइडेंट। ऑपरेशन ट्राइडेंट तो हुआ क्या था देखिए, उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान जो युद्ध हुआ था, यहाँ पे पाकिस्तान ने तीन दिसंबर को भारतीय हवाई अड्डों पर हमला किया था। इसके बाद उस जवाब में भारतीय नौसेना ने चार और पाँच दिसंबर की रात को हमला का योजना बनाया था और उस ऑपरेशन का नाम दिया गया था ऑपरेशन ट्राइडेंट, जो कि पूरी तरह से सक्सेसफुल रहा था। तो उसी ऑपरेशन की याद में हर साल चार दिसंबर को मनाया जाने लगा भारतीय नौसेना दिवस। तो जो अभियान था ऑपरेशन ट्राइडेंट, इसका नेतृत्व किसने किया था? तो ये थे कॉमोडोर कासरगोड पट्टान शेट्टी गोपाल राव। कौन थे? कॉमोडोर कासरगोड पट्टान शेट्टी गोपाल राव। इनका नाम आपको याद रखना है। इन्होंने पूरे अभियान का नेतृत्व किया था। ऑपरेशन का नाम याद रखना ऑपरेशन ट्राइडेंट, थीम याद रखनी है स्वर्णिम विजय वर्ष और डेट याद रखनी है चार दिसंबर। अब नौसेना की बात करते हैं तो नौसेना स्टाफ के प्रमुख हैं प्रेजेंट में एडमिरल आर हरि कुमार जी। इसकी स्थापना हुई थी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में और इसका जो मुख्यालय है यह है नई दिल्ली में। इसके बाद एक और महत्वपूर्ण दिवस है जो कि अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस यानी कि International Day of Persons with Disabilities. तो ये मनाया जाता है हर साल तीन दिसंबर को। कब मनाया जाता है? तीन दिसंबर को। इस दिन की स्थापना की गई थी संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा उन्नीस सौ बानवे में। इस दिन को मनाया जाता है हमारे समाज में जो भी विकलांग लोग रह रहे हैं उनके अधिकारों को दिलाने के लिए, उनका कल्याण करने के लिए, उनका जो अधिकार है उसके बारे में उनको जागरूक करने के लिए हर तरह से उन्हें डेवलप किया जाए ताकि वो राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक जो भी जीवन के हर पहलू हैं तो हर पहलू में जो विकलांग व्यक्ति हैं उनके स्थिति के बारे में उनको जागरूक करें, उनका डेवलपमेंट में उनका साथ दिया जा सके। इस कारण से इस दिन की शुरुआत की गई थी। और बात करते हैं थीम की, तो दो हज़ार बाईस की थीम रखी गई है transformative solutions for inclusive development, the role of innovation in fuelling an accessible and equitable world. इतनी लंबी थीम है बट याद रखनी पड़ेगी, एग्जाम में कई बार थीम आती है। डेट याद रखिएगा तीन दिसंबर और थीम फिर से सुन लीजिए, transformative solutions for inclusive development, the role of innovation in fuelling an accessible and equitable world.
अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कुछ खेल समाचार हैं, इन पे नज़र डालते हैं। तो सबसे पहली बार यहाँ पे सौराष्ट्र और महाराष्ट्र के बीच में विजय हजारे ट्रॉफी का फाइनल खेला गया और सौराष्ट्र की टीम ने महाराष्ट्र को हराया और चौदह साल बाद खिताब पर कब्जा किया है। कौन सी ट्रॉफी है? विजय हजारे ट्रॉफी है। सबसे पहले याद रखिए, विजय हजारे ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है। दो हज़ार बाईस का ये फाइनल खेला गया, किसके बीच में? सौराष्ट्र और महाराष्ट्र के बीच में। जीती है सौराष्ट्र की टीम, हराया है महाराष्ट्र की टीम को। सौराष्ट्र की टीम जो है ये दूसरी बार विजय हजारे ट्रॉफी जीती है इन्होंने। इसके पहले दो हज़ार सात आठ में सौराष्ट्र ने बंगाल को हराकर इस टूर्नामेंट को जीता था। इसके बाद बात करते हैं प्लेयर ऑफ the match कौन बने हैं। तो प्लेयर ऑफ the match का पुरस्कार जो है सौराष्ट्र के शेल्डन जैक्सन को दिया गया है और प्लेयर ऑफ the series का जो खिताब है महाराष्ट्र के ऋतुराज गायकवाड़ को दिया गया है। ऋतुराज गायकवाड़ के बारे में मैंने आपको बताया था, एक ओवर में इन्होंने सात छक्के लगाए थे अभी, ठीक है। पिछले वीडियो मैंने आपको बताया था एक ओवर में सात छक्के लगाए थे और पूरे विश्व भर में जो डोमेस्टिक क्रिकेट होती है तो ये एक नया रिकॉर्ड है, ऐसा किसी भी बल्लेबाज ने नहीं किया था, इन्होंने सात छक्के लगाए थे। दूसरी चीज़ याद रखिएगा कि जो फाइनल था ये महाराष्ट्र और सौराष्ट्र के बीच खेला गया था और खेला कहाँ गया था? खेला गया था अहमदाबाद में। बस इतनी सी चीज़ें आपको याद रखनी है इस टूर्नामेंट से। इसके बाद है ईशान किशन। तो भारत और बांग्लादेश के बीच में ये वनडे सीरीज चल रही थी जिसमें बांग्लादेश ने भारत को दो एक से हराया, लेकिन जो फाइनल मैच था वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। क्यों? क्योंकि भारत के ओपनर हैं ईशान किशन, इन्होंने दोहरा शतक बनाया। दो सौ दस रनों की इन्होंने पारी खेली थी। अब आप सभी सोच रहे होंगे कि दोहरा शतक तो कई बल्लेबाज बना चुके हैं, इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट ये है कि सबसे तेज दोहरा शतक बनाने वाले विश्व के ये पहले प्लेयर बन गए हैं। इससे पहले रिकॉर्ड था क्रिस गेल के नाम, जिन्होंने एक सौ अड़तीस गेंद पे दोहरा शतक बनाया था और अब दो सौ दस रनों की पारी खेली थी यहाँ पे ईशान किशन ने। इन्होंने क्रिस गेल का रिकॉर्ड तोड़ा और विश्व के सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। इसके अलावा ये भारत के चौथे बल्लेबाज बने हैं और विश्व के सातवें बल्लेबाज बने हैं दोहरा शतक लगाने वाले। याद रखिएगा कि विश्व का जो वनडे मैच का पहला दोहरा शतक था ये लगाया था सचिन तेंदुलकर ने, इन्होंने लगाया था दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ। रोहित शर्मा ने सबसे ज़्यादा बार यानी कि तीन बार दोहरा शतक लगाया है वनडे क्रिकेट में। इसके अलावा इसी मैच में विराट कोहली ने भी सेंचुरी बनाई थी, ये इनके करियर का चवालीसवां शतक था और विराट कोहली के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट करियर में टोटल बहत्तर शतक हो गए हैं और ये सचिन तेंदुलकर के बाद लिस्ट में दूसरे नंबर पे आ गए हैं। पहले रिकी पॉन्टिंग थे, ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान रिकी पॉन्टिंग, और अब विराट कोहली दूसरे नंबर पे आ गए हैं सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय शतक मारने के मामले में।
इसके बाद I C C player of the month की बात करते हैं तो हाल ही में I C C player of the month का अवार्ड दिया गया है नवंबर महीने के लिए, नवंबर महीने के लिए। तो पुरुषों में ये अवार्ड दिया गया है इंग्लैंड के कप्तान जॉस बटलर को, I C C player of the month नवंबर के। महिला की बात करते हैं तो पाकिस्तान की महिला क्रिकेटर हैं सिदरा आमीन, सिदरा आमीन, तो इनको दिया गया है महिलाओं का I C C player of the month. किस मंथ का है? नवंबर का, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो दो नाम याद रखने हैं, जॉस बटलर और सिदरा आमीन। इसके बाद यहाँ पे बैडमिंटन एशिया जूनियर चैंपियनशिप है दो हज़ार बाईस का। तो थाईलैंड के नोथबुरी में आयोजित हुआ था ये बैडमिंटन अंडर सेवनटीन और अंडर फिफ्टीन जूनियर चैंपियनशिप दो हज़ार बाईस का। तो जो अंडर सेवनटीन था यहाँ पे महिला एकल बैडमिंटन खिलाड़ी उन्नति हुड्डा, इसके अलावा पुरुष युगल जोड़ी अर्श मोहम्मद संस्कार सारस्वत इनकी, और अंडर फिफ्टीन में पुरुष एकल शटलर अनीश थोपानी, इन्होंने रजत पदक जीता है इस टूर्नामेंट में। बैडमिंटन एशिया जूनियर चैंपियनशिप थी, थाईलैंड के नोथबुरी में खेली गई थी। इसके बाद है उन्नीसवां राष्ट्रीय स्क्वाश खिताब, उन्नीसवां राष्ट्रीय स्क्वाश खिताब। तो हाल ही में जोशना चिनप्पा ने इस टूर्नामेंट को जीता है। अठहत्तरवीं राष्ट्रीय स्क्वाश चैंपियनशिप थी ये, चेन्नई में आयोजित की गई थी। जोशना चिनप्पा ने उन्नीसवां राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्क्वाश खिताब जीता है। वहीं टूर्नामेंट के पुरुष एकल वर्ग की बात करते हैं तो अभय सिंह ने पुरुषों का एकल वर्ग का खिताब जीता है उन्नीसवें राष्ट्रीय स्क्वाश खिताब का, और महिलाओं में जीती हैं जोशना चिनप्पा। इसके बाद है अंडर नाइनटीन महिलाओं का विश्व कप, क्रिकेट की बात हो रही है तो दक्षिण अफ्रीका में आयोजित होगा ये अंडर नाइनटीन महिला टी ट्वेंटी विश्व कप, और इसके लिए भारतीय टीम जो है ये अनाउंस कर दी गई है। तो भारतीय टीम का कप्तान बनाया गया है शेफाली वर्मा को। अंडर नाइनटीन महिला विश्व कप की बात हो रही है टी ट्वेंटी, दक्षिण अफ्रीका में खेला जाएगा, कप्तान चुना गया है शेफाली वर्मा को। इसके बाद एशियन गेम्स के लिए यहाँ पे भारतीय महिला हैंडबॉल टीम ने क्वालिफाई कर लिया है। कोरिया के इंचियोन में चौबीस नवंबर से चार दिसंबर तक उन्नीसवीं एशियन महिला हैंडबॉल चैंपियनशिप खेली गई थी, जिसमें भारत की टीम ने छठा स्थान हासिल किया है। और इसके बाद भारतीय महिला हैंडबॉल टीम ने आगामी एशियन गेम्स के लिए क्वालिफाई कर लिया है। इसके बाद है ये ड्वेन ब्रेवो, ये I P L में चेन्नई सुपर किंग्स के लिए खेलते थे और हाल ही में इन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है। और एल बालाजी की जगह अब ये चेन्नई सुपर किंग्स के गेंदबाजी कोच बनेंगे। इसके बाद विश्व चैंपियनशिप में कांस्य पदक विजेता सुकांत कुदम, सुकांत कुदम इनकी अगुवाई में भारत ने पेरू में पैरा बैडमिंटन अंतर्राष्ट्रीय दो हज़ार बाईस में छः स्वर्ण पदक, एक रजत और सात कांस्य पदक सहित टोटल चौदह पदक जीते हैं और वहाँ पे अपना अभियान जो था भारत का वो समाप्त हुआ है। तो क्या क्या याद रखना है, पैरा बैडमिंटन अंतर्राष्ट्रीय दो हज़ार बाईस टूर्नामेंट कहाँ हुआ था? पेरू में। भारत को मिले हैं छः गोल्ड मेडल, एक सिल्वर और सात ब्रॉन्ज, टोटल फोर्टीन मेडल्स। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है यहाँ से।
इसके बाद भारतीय महिला टीम के नए बल्लेबाजी कोच बन गए हैं ऋषिकेश कानितकर। तो भारतीय महिला क्रिकेट टीम के नए बल्लेबाजी कोच बने हैं ऋषिकेश कानितकर। इसके बाद यहाँ पे केन विलियमसन हैं, तो न्यूजीलैंड के कप्तान थे ये। हाल ही में इन्होंने न्यूजीलैंड की टेस्ट टीम की कप्तानी छोड़ दी है। तो नए कप्तान बनाए गए हैं टिम साउदी, और जो पूर्व कप्तान थे केन विलियमसन, इन्होंने कप्तानी छोड़ दी है। तो आज के अंक में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ। और आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि जैसा ही अगला अंक प्रकाशित हो उसकी वीडियो आए तो आप तक नोटिफिकेशन आ जाए। इसके अलावा आप online study academy को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आपको इस मैगजीन का, इस न्यूज़पेपर का पीडीएफ मिलेगा और भी जो दूसरे इंपॉर्टेंट मैगजीन न्यूज़पेपर है उनका पीडीएफ मिल जाएगा। डेली करंट अफेयर है, वोकैब है, जीके है, एग्जाम के रिलेटेड जो नोटिफिकेशन है, जॉब अलर्ट्स है, सब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें एक ही प्लेस पे अवेलेबल है। तो मेक श्योर वहाँ पे जरूर ज्वाइन करिएगा। टेलीग्राम की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका कुछ सुझाव है, कुछ आपको हेल्प चाहिए, कुछ आपका फीडबैक है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में हमें बताइएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट अंक के प्रकाशन के बाद अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care and thank you guys.